Hi guys, welcome to ITI teaching. आज हम जानेंगे मार्किंग मीडिया के बारे में। हमने आपको स्टेप बाय स्टेप जो लेक्चर आपको थ्योरी, बेसिक थ्योरी के माध्यम से जो क्लियर करा रहे हैं, उसमें आपको safety and precaution, measurement and measuring tool के सारे लेक्चर में हमने धीरे धीरे करके आपको एक एक वीडियो के माध्यम से हमने लेक्चर के माध्यम से आपको थ्योरी क्लियर करा दिया है। आज हम बेसिक थ्योरी के माध्यम से चलेंगे, मार्किंग मीडिया के बारे में समझते हैं। मार्किंग मीडिया होता क्या है इसके बारे में समझ लेते हैं, जानते हैं कि मार्किंग मीडिया होता क्या है और मार्किंग मीडिया कैसे मार्किंग करते हैं जॉब पे। तो मार्किंग मीडिया से समझने से पहले मैं ले चलता हूं आपको ऐसी जगह जहां पे आपको बता सकते हैं कि आप मार्किंग मीडिया को कैसे पहचान सकते हैं। जैसे आपको क्या करना है, अगर आपको एक शर्ट सिलाना है या कपड़ा सिलाना है तो दर्जी के पास पहले जाते हैं तो क्या करते हैं, दर्जी पहले क्या करता है कि कपड़े का हमारा आपके शरीर का माप लेता है। माप लेने के बाद क्या करता है, आपके माप के अनुसार उस कपड़े पे क्या करता है, देखे होंगे आप लोग कभी ध्यान से कि वो मार्क करता है, निशान लगाता है और निशान लगाने के बाद क्या करता है, इसको कटिंग करता है। तो वह क्या है, जो कपड़े पे जो निशान लगा के कटिंग करता है वह क्या है, वह एक तरह से मार्किंग मीडिया है। वही है मार्क, यानी कि जो निशान लगा रहा है, निशान के द्वारा क्या कर रहा है, उसको कटिंग करता है जब कपड़े को, तो उसके लिए क्या होता है, मापने में आसानी हो जाती है और वह आसानी तरीके से बना सकता है। एक मार्किंग मीडिया और मार्किंग का मैं एक तरीका और आपको बताता हूं जो आसान भाषा में समझा समझा रहा हूं। जैसे आप लोग देखे होंगे जो राजमिस्त्री, जो राजमिस्त्री क्या हैं, जो घर पे जो ईंट बनाते हैं, जो घर को बनाते हैं, निर्माण करते हैं, कभी आपने देखा होगा कि जब वह ईंट को जोड़ते हैं, दीवार जब बनाते हैं, तो उसमें से एक धागा यानी सूत का इस्तेमाल करते हैं। वह सूत का किनारा जो एक दीवार से दूसरे दीवार के किनारे पर लगाते हैं, तो उसमें आप लोग देखा होगा कि उसी सूत के सहारे से वह पूरा ईंट को स्टेट यानी स्टेट में सीध में जोड़ देते हैं। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि उसी सूत के अनुसार जब स्टेट में जोड़ देते हैं, उसी लाइन के अनुसार वह क्या करते हैं, एक मार्क करते करते अपनी डायमेंशन जो आकार है उसमें ढाल देते हैं। ठीक उसी प्रकार होता क्या, हमारे इंजीनियरिंग क्षेत्र में जब हम किसी जॉब को बनाते हैं तो जॉब को बनाते हैं तो उसके पहले क्या करते हैं, मार्किंग करते हैं अकॉर्डिंग टू ड्राइंग के अनुसार। जब ड्राइंग के अनुसार जो होता है, आपको ड्राइंग मिलती है, ड्राइंग के अनुसार कभी कभी हम उसमें मार्किंग करके उस जॉब का जो शेप देते हैं, जो हम प्रोडक्शन जो बनाते हैं, जो जॉब बनाते हैं, उस पर हम जो आकार देते हैं, वह होती है मार्किंग मीडिया। तो मार्किंग मीडिया क्या है उसके बारे में आपको क्लियर हुआ है, और मार्किंग मीडिया से हमें फ़ायदा क्या है, इससे होता क्या है, इसके बारे में हम एक एक करके आपको समझा रहे हैं। जैसे आपको पहले मार्किंग मीडिया के बारे में समझ लिया, अब टाइप्स के बारे में समझते हैं कि मार्किंग के टाइप्स क्या हैं। जैसे आपका टाइप्स में ये है, आपका देख रहे हैं व्हाइट वाश चाक।
वाइट वाश चाक है, और दूसरा है कॉपर सल्फेट, और तीसरा है प्रूशियन ब्लू लेआउट डाई, और चौथा है आपका सेल्यूलोज लैक्यूअर, और इसके बाद है मेथड, कि मेथड के बारे में हम कैसे, किस मेथड से हम माप लेते हैं। तो एक एक करके हम आपको बताएंगे कि टाइप्स में कौन सी टाइप में कौन से मीडिया है और कैसे हम यूज करते हैं। सर्वप्रथम हम पहले जानते हैं वाइट वाश चाक के बारे में कि ये क्या होता है। ये एक प्रकार का क्या है, मीडिया है, मार्किंग मीडिया है। इसके द्वारा हम उन जॉब पर प्रयोग करते हैं जहाँ पे क्या करते हैं, फोर्जिंग या कास्ट मटेरियल के जो जॉब होते हैं, जो रफ टाइप के जॉब होते हैं, उस पर हम प्रयोग करते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, वाइट वॉश चाक, मतलब दूधिया आप लोग समझे होंगे। जैसे दूधिया से क्या होता है कि कोई भी अगर रफ मटेरियल है उस पर हम इसके द्वारा क्या करते हैं, किसी मटेरियल की सतह पर हमको मार्किंग करना है। सपोर्ट दैट मैं आपको समझा रहा हूँ, जैसे आपको एक क्या है, सौ एम एम का एक सपोर्ट दैट आपका मार्कर है, एक राड समझिए इसको। अब एक सौ एम एम का क्या है, इसको एक लेंथ में रॉड है, इसको हमको क्या करना है, पांच बराबर भागों में बांटना है। तो पांच बराबर भागों में बांटना है तो क्या करेंगे आप, इसको हम मार्क कैसे करेंगे। ये रफ जॉब है, इसमें कोई वो एक्यूरेसी वाला काम नहीं है। तो क्या करेंगे, मार्क करने के लिए पांच बराबर भागों में बांटना है तो क्या करेंगे, बीस बीस एम एम पर हम क्या करेंगे, मार्क कर लेंगे। तो पांच बराबर भागों में बट गया और उसको क्या करेंगे, मार्क करके हम स्ट्रेट लाइन से हम इसको सीधे सीधे काट के अलग अलग कर सकते हैं। तो ये होता है रफ के लिए। जब रफ कार्य करते हैं तो कास्ट आयरन जैसे फोर्ज स्टील है हुआ, और जैसे रफ जो लोहे होते हैं इसके मोटा कार्य के लिए हम चाक का प्रयोग करते हैं। चाक के द्वारा निशान लगाया और उस पर हम प्रयोग करते हैं। चाक के द्वारा निशान लगाने के बाद ये मीडिया ऐसी है कि जब हम किसी जॉब पे जब निशान लगाते हैं, जब मार्क करते हैं, तो वह क्या होता है, आप लोग देखे होंगे मार्किंग करने के बाद कुछ दिनों के बाद वह मटेरियल पे क्या होता है, रेड सा निशान बन जाता है और वह जंग लग जाता है मटेरियल पे। तो ये आपके क्या हुए, वाइट वाश चाक, चाक के द्वारा हम क्या करते हैं, मार्किंग मीडिया करते हैं। अब नेक्स्ट समझ लेते हैं आपको कॉपर सल्फेट के बारे में। कॉपर सल्फेट के द्वारा कैसे हम मार्किंग करते हैं। कॉपर सल्फेट को क्या बोलते हैं हम, नीला थोथा, नीला थोथा भी बोलते हैं। इस मार्किंग मीडिया में क्या करते हैं, इसको एक घोल में तैयार किया जाता है, जिसमें क्या करते हैं, जो क्रिस्टल के रूप में पाया जाता है, जिसमें क्या करते हैं, एक बटे चार भाग पानी में पाँच, चार से पाँच बूंद क्या करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग करते हैं, जो कि यह जहरीला मार्किंग मीडिया है। होता क्या है, इसमें तेजाब का भी अंश होता है, तेजाब भी होता है। तो ये क्या करता है, ये जाब पे जब हम मार्किंग करते हैं तो जाब पे क्या करना है, मार्किंग करने के बाद जाब को कुछ टाइम बाद जाब को लाल बना देता है। और इसको प्रयोग करने के बाद और प्रयोग करने से पहले बड़ी सावधानी रखनी पड़ती है जाब को और अपने खुद बचने के लिए। तो ये क्या है, एक जहरीला मार्किंग मीडिया है।
इसको प्रयोग करने के बाद जाब को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि जाब की जो सतह है वो लाल हो जाती है और जाब को ख़राब भी कर देता है। तो ये मार्किंग मीडिया ऐसा होता है, कॉपर सल्फेट या नीला थोथा, इसके बारे में आप समझ लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं, इसी टॉपिक में इतना क्लियर हो गया होगा आप लोग को। अब चलते हैं प्रिसीजन ब्लू आ लेआउट डाई के बारे में समझते हैं। ये क्या है इसके बारे में समझते हैं। इस प्रकार के मार्किंग मीडिया में क्या करते हैं, जो मशीनिंग पार्ट हैं, जैसे जो मशीनिंग क्रिया हो जाती है, जैसे फाइल द्वारा मशीनिंग क्रिया द्वारा जब तैयार हुआ जो जॉब होता है उस पर हम इस मार्किंग मीडिया का प्रयोग करते हैं। यह मार्किंग मीडिया थोड़ा सा जब जॉब पे लगाते हैं तो बहुत देर में सूखता है, और इससे क्या होता है कि जब सूखता है और सूखने के बाद इसकी जो हम रेखाएं जो मार्किंग करते हैं इसमें साफ नज़र आती हैं। लेट सूखता है मगर साफ नज़र आती है, इससे हम आसानी से मार्किंग कर पाते हैं किसी जॉब पे। तो इसके द्वारा करने के बाद क्या होता है, जैसे हम कोई मार्किंग करें, मार्किंग करने के द्वारा क्या होता है कि मार्किंग जब हम लेप लगाते हैं मार्किंग पे, तो कुछ जॉब में जो लकीरें खींचते हैं, जो डायमेंशन देते हैं, जो प्रोफाइल बनाते हैं, तो वो साफ नज़र नहीं आता है। तो इस मार्किंग मीडिया में क्या होता है, प्रिसीजन ब्लू में ले आई डाई में इसमें साफ नज़र आता है। तो ये मार्किंग मीडिया अच्छी है। आप लोग को इस मार्किंग मीडिया के बारे में समझ में आ गया। अब नेक्स्ट चलते हैं, आपको बताते हैं सेल्यूलोज लैक्यूअर के बारे में। ये क्या है, इस इस मार्किंग मीडिया में क्या करते हैं इसके बारे में समझ लेते हैं। सेल्यूलोज लैक्यूअर ये जल्दी सूखने वाला मार्किंग मीडिया है। यह विभिन्न रंगों में उपलब्ध होता है, विभिन्न कलर में उपलब्ध होता है। इसके द्वारा क्या करते हैं, बहुत शुद्धता और फिनिश कार्य के लिए हम प्रयोग करते हैं। यह एक अच्छी प्रकार की मार्किंग मीडिया है जिसको हम बहुत ज़्यादा प्रयोग में लाते हैं। इस पे जाब पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आपका इतना मार्किंग मीडिया जो था, चार प्रकार के मार्किंग मीडिया थे, इसके बारे में हमने आपको बताएं। और नेक्स्ट आप चलते हैं मेथड ऑफ मार्किंग के बारे में समझते हैं, यानी किस विधि से मार्किंग की जाती है। अभी तो आपने समझा कि मार्किंग के क्या क्या हैं, टाइप्स कितने प्रकार के हैं। अब आगे समझते हैं मेथड ऑफ मार्किंग। तो आपको मैं बता दूं क्वेश्चन कहाँ से क्रिएट होते हैं मार्किंग मीडिया में, ये थोड़ा सा समझना जरूरी है। जैसे आपको पूछ दिया कि रफ या जो फोर्जिंग, जो फोर्ज टाइप के जॉब हैं, जो रफ टाइप के जॉब हैं, उसके लिए हम कौन सा मार्किंग मीडिया प्रयोग करते हैं, तो आपका ये हो गया वाइट वॉश चाक। इसके द्वारा क्या करते हैं हम प्रयोग करते हैं। आपसे पूछ दिया कि कौन सा ऐसा मार्किंग मीडिया जो जहरीला है, जो जाब पे नुकसान करता है और जाब को ख़राब कर देता है, और क्या करते हैं उसको प्रयोग करने के बाद कुछ सावधानियां भी बरतनी पड़ती है, तो वो आपका हो गया कॉपर सल्फेट या नीला थोथा। ये है जो मार्किंग मीडिया। और थर्ड में जो आपको बताया मार्किंग मीडिया के बारे में, प्रिसीजन ब्लू आल लेआउट डाई के बारे में।
ये मार्किंग मीडिया क्या करता है, कौन सा ऐसा मार्किंग मीडिया जो थोड़ा जल्दी सूखता है और जाप पे साफ रेखाएं नज़र आती हैं, वो कौन सा मार्किंग मीडिया है? तो आपका ये हो गया प्रिसीजन ब्लू या लेआउट मार्किंग मीडिया हो गया, ये हो गया आपका। और लास्ट में एक क्वेश्चन एक पूछता है कौन सी ऐसी मीडिया है जिसके द्वारा विभिन्न कलर में और फिनिशिंग कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, वो आपका हो गया सेलुलोज या लैक्यूअर के बारे में। मैं आपको बता दूं डियर फ्रेंड्स कि आपको मैं बेसिक थ्योरी के माध्यम से जितना डीप हो सकता है मैं डीप करके समझाता हूं कि आपको आपको अच्छे से अच्छे तरीके से समझ में आ जाए और अच्छे से आप टॉपिक को पकड़ पाएँ, और उससे जो क्रिएटर क्वेश्चन जो बनते हैं आपके लिए वो काफ़ी हेल्प करे एग्जाम में। तो मैं इस माध्यम से आपको समझा पाया। और अभी इसी नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा मेथड ऑफ मार्किंग मीडिया के बारे में, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।